नमस्कार दोस्तों, EXAM मित्र में आपका स्वागत है। आशा करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे हिमाचल प्रदेश की bsc nursing course के बारे में। तो हिमाचल प्रदेश में अगर आपको गवर्नमेंट कॉलेज हो या प्राइवेट कॉलेज हो, अगर आपको एडमिशन लेना है तो आपको AMRU Atal medical research university के द्वारा एक एंट्रेंस एग्जामिनेशन कंडक्ट करवाया जाएगा। उस एंट्रेंस एग्जामिनेशन में आपको पास आउट होना है या क्वालिफाइंग मार्क्स करना है, और अगर आपको गवर्नमेंट कॉलेज चाहिए तो आपको मेरिट स्कोर या अच्छा स्कोर करना होगा। इस एग्ज़ाम के देने के बाद में ही आप हिमाचल प्रदेश में प्राइवेट कॉलेज हो या गवर्नमेंट कॉलेज हो उसमें एडमिशन ले सकते हैं। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स का ये रहता है कि सर हम डायरेक्ट एडमिशन ले लेंगे, तो वो चीज़ अब खत्म हो चुकी है। आपको एंट्रेंस एग्जामिनेशन देना होगा और उस एंट्रेंस एग्जामिनेशन के माध्यम से ही आपका हिमाचल प्रदेश में चाहे कोई भी कॉलेज हो bsc nursing course के लिए उसमें एडमिशन होगा। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कि हिमाचल प्रदेश में जो आपका एंट्रेंस एग्जामिनेशन होगा bsc nursing course के लिए, तो उसका नोटिफिकेशन है वो ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। तो सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी कि एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, आपकी फीस क्या लगेगी, सिलेबस क्या है और आप अपनी प्रिपरेशन किस तरीके से करें, एग्जाम कब लगेगा आपका, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिए। अगर हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करें, इससे कि आने वाले सभी वीडियोज का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और दोस्तों इस टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लीजिए, मैंने इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। ये हिमाचल प्रदेश के नर्सिंग और पैरामेडिकल से रिलेटेड मैं सारी अपडेट समय समय पर इस टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड करवाता रहूंगा, तो आप इसे जरूर ज्वाइन कर लीजिए। या आप टेलीग्राम पे HP Nursing आप टाइप करेंगे तो ये चैनल ओपन हो जाएगा, इसे आप जरूर ज्वाइन कर लीजिए। मैं समय समय पर इस पर भी अपडेट आपको प्रोवाइड करवाता रहूँगा, जिससे कि आपसे समय रहते ही आप कोई भी नोटिफिकेशन है वो आपसे मिस ना हो। तो अब आपका जो नोटिफिकेशन जारी किया गया है उसके बारे में बात करते हैं। तो आप ऑफिशियल वेबसाइट पे भी आप यहाँ पे देख सकते हैं, जिससे आप थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये bsc nursing का प्रोस्पेक्ट आपका एकेडमिक सेशन 2024-25 के लिए आपका जारी कर दिया गया है। इसमें कंप्लीट डिटेल्स आपकी दे रखी है कि कौन एलिजिबल होगा, फीस क्या लगेगी आपकी, सीट्स क्या है गवर्नमेंट की या प्राइवेट की, तो डिटेल आपको इस प्रोस्पेक्ट में दे रखी है। आप खुद जाके भी इससे अच्छे से रीड कर सकते हैं। अब जैसे ये प्रोस्पेक्ट आपका जारी किया गया, मैंने जैसे कि पहले आपको बताया AMRU Atal medical research university Himachal Pradesh के द्वारा आपका एंट्रेंस एग्जामिनेशन कंडक्ट करवाया जाएगा और इसमें आपका जो bsc nursing का कोर्स है वो चार साल का होगा। गवर्नमेंट या प्राइवेट कॉलेज सभी कॉलेज में इसी एंट्रेंस एग्जामिनेशन के माध्यम से आपका एडमिशन होगा। अब सबसे पहले बात कर लेते हैं कि आपकी जो फीस है वो आपकी कितनी लगेगी। तो यहाँ पे जनरल या ओबीसी कैंडिडेट हैं आप तो उनके लिए बाईस सौ रुपये आपकी एप्लीकेशन फीस फॉर्म को फिल करने की। S C, S T, E W S, B P L, I R D P या फिजिकल हैंडीकेप और उनकी सब कैटेगरी से अगर आप बिलोंग करते हैं तो आपको बारह सौ रुपये आपको पे करने रहेंगे। ऑफिशियल वेबसाइट ये दे रखी है, इनके कॉन्टैक्ट डिटेल भी दे रखे हैं और इनकी ऑफिशियल ईमेल आईडी भी दे रखी है। आप इनसे भी जाके बात कर सकते हैं अगर आपके कोई भी डाउट हो तो।
अब सबसे पहले बात करते हैं आपके इंपॉर्टेंट डेट्स की। तो आपकी जो Application Form है वो आपके आज से स्टार्ट हो चुके हैं। कल लेट नाइट तक आपका नोटिफिकेशन ये जारी किया गया था। तो आपका चौदह छः दो हज़ार चौबीस से लेके सत्ताईस छः दो हज़ार चौबीस तक ऑलमोस्ट आपको दो वीक का ही समय दिया है। मैंने पहले भी आपको वीडियोस में बताया था कि आपको इतना समय नहीं मिल पाएगा कि आप अपनी प्रिपरेशन अच्छे से कर सके, तो आप प्रिपरेशन पहले से स्टार्ट कर दीजिए। तो काफ़ी सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो मेरी गाइडेंस में अपनी प्रिपरेशन कर रहे हैं, जो मैंने उनको बताया वो चीज़ें फॉलो कर रहे हैं पर्सनल गाइडेंस में, तो वो अच्छे से अपने लिए गवर्नमेंट सीट है वो कंफर्म कर लेंगे। मैं डेफिनेटली हंड्रेड परसेंट श्योरिटी के साथ कर सकता हूँ। तो आपका दो वीक का आपको समय दिया गया, ये डेट आपको ध्यान रखनी है। आपके नियर बाई कलीग्स फ्रेंड्स कोई भी हो जो भी हिमाचल प्रदेश में एडमिशन लेना चाहता है तो उन्हें आप अवगत जरूर कराइए, क्योंकि 27 तारीख के बाद में आपके Application Form है वो आपके क्लोज हो जाएंगे और फिर आपको एक साल बाद में ही मौका मिलेगा। तो 27 तारीख तक आप अपना फॉर्म फिल कर सकते हैं। अब आपकी जो एडमिट कार्ड अपलोड करने की डेट है वो तीन सात दो हज़ार चौबीस दी गई है। एग्जाम कब कंडक्ट करवाया जाएगा, तो डेट ऑफ एंट्रेंस एग्जामिनेशन की जो डेट है वो सात जुलाई 2024 है। इतना कम समय मिला आपको, ऑलमोस्ट 20 से 22 दिन का समय मिला है। तो आपको 20 से 22 दिन में अपना सिलेबस भी कंप्लीट करना है, अच्छे से प्रिपरेशन भी करनी है। ये 20 से 22 दिन अगर आपने अच्छे से पढ़ाई कर ली और जो चीज़ें मैं बता रहा हूँ अगर उनको आपने अच्छे से फॉलो कर लिया तो डेफिनेटली आप अपने लिए गवर्नमेंट सीट भी आप कंफर्म कर लेंगे, क्योंकि हिमाचल प्रदेश में गवर्नमेंट सीट्स है उतनी ज़्यादा नहीं है जितनी अदर स्टेट में देखी जाती है। तो कंपटीशन है वो हाई लेवल का देखने को मिलता है गवर्नमेंट सीट्स के लिए, तो आपको अच्छे से अपनी प्रिपरेशन करनी रहेगी। अब यहाँ पे आपकी जो आंसर की है वो नेक्स्ट डे आपकी जारी कर दी जाएगी। अगर किसी भी कैंडिडेट को आंसर की में कोई इश्यू है तो आप उसके लिए ऑब्जेक्शन रेज कर सकते हैं और फिर उसके बाद में जो आपकी फाइनल आंसर की है वो आपकी नौ सात दो हज़ार चौबीस तक आपकी जारी कर दी जाएगी। अब रिजल्ट है वो आपका 23 जुलाई को जारी कर दिया जाएगा। 23 जुलाई को रिजल्ट, फिर आपकी काउंसलिंग प्रोसेस स्टार्ट होगी, फर्स्ट राउंड सेकंड राउंड। तो बाकी की अपडेट है मैं समय समय पर आपको प्रोवाइड करवाता रहूंगा। आपको फिलहाल ये दो ही चीज़ें ध्यान रखनी है कि 27 तारीख लास्ट डेट अपने फॉर्म फिल करने की और आपका जो एग्जाम डेट है वो आपकी 7 जुलाई 2024 है। बाकी की मैं समय समय पर आपको अपडेट प्रोवाइड करवाता रहूंगा। अब सबसे पहले जो इंपॉर्टेंट है वो मैं आपको बता देता हूं कि जो अटल मेडिकल रिसर्च यूनिवर्सिटी के द्वारा आपका एंट्रेंस एग्जामिनेशन कंडक्ट करवाया जाएगा 4 साल के bsc nursing course के लिए, वो केवल एलिजिबल कैंडिडेट कौन होंगे? फीमेल कैंडिडेट ही हैं, मेल कैंडिडेट एलिजिबल नहीं है। तो इसके लिए इंडिया में कोई भी स्टेट से बिलोंग करते हो फॉर्म फिल कर सकते हैं, हिमाचल प्रदेश के भी फॉर्म फिल कर सकते हैं। अब बाकी जो गवर्नमेंट सीट्स हैं वो किनको मिलेगी और प्राइवेट सीट किनको मिलेगी वो मैं आगे आपको डिटेल में सारी चीज़ें बता दूंगा, लेकिन फीमेल कैंडिडेट ही इनके लिए एलिजिबल हैं।
अब यहाँ पे सीट मैट्रिक्स की बात कर लेते हैं कि सीट कितनी है गवर्नमेंट की और प्राइवेट की। तो हिमाचल प्रदेश में केवल दो ही गवर्नमेंट कॉलेज हैं और दोनों में जैसे सिस्टर निवेदिता आपकी गवर्नमेंट कॉलेज है आईजीएमसी शिमला, तो उसमें 60 सीट है। और आपकी नेक्स्ट है आपकी Lal Bahadur Shastri government medical college जो नर चौक मंडी में है, उसमें 60 सीट है। टोटल कितनी सीट है गवर्नमेंट की? 120। बस जो सारी मारामारी है, पूरी फाइट है, वो इन 120 सीट्स के लिए ही है। तो आपको जो 20 से 22 दिन का समय बचा है, आपको पूरी कंसिस्टेंसी के साथ में अपनी जी जान लगा देनी है। पूरा फोकस आपको 20 से 22 दिन का अपनी एक सीट इनमें से लेने की कोशिश करनी है। बाकी 119 किसको मिलती है आपको कोई उसकी चिंता नहीं करनी, आपको इनमें से एक सीट लेनी है। ये 120 गवर्नमेंट सीट ही है हिमाचल प्रदेश में। और अब मैं आपको बता देता हूँ कि जो गवर्नमेंट सीट्स है वो अदर स्टेट के कैंडिडेट्स को नहीं मिलेगी। अदर स्टेट के कैंडिडेट को मैनेजमेंट कोटा के तहत जो 50% सीटें रहेगी उनमें एडमिशन ले सकते हैं, और जो 50% स्टेट कोटा की सीटें हैं उनमें हिमाचल प्रदेश के कैंडिडेट, और जो ये गवर्नमेंट सीट्स है इनमें हिमाचल प्रदेश के कैंडिडेट ही एलिजिबल होंगे। I hope ये चीज़ आपके क्लियर हो गई होगी। मैंने पहले भी आपको वीडियोज में अच्छे से ये चीज़ एक्सप्लेन कर रखी है। ये तो हो गई गवर्नमेंट सीट्स। अब प्राइवेट सीट्स की अगर आप बात करें तो टोटल आपकी प्राइवेट सीट्स कॉलेज है वो 40 टू 43 के लगभग है। अब जैसा कि मैंने पहले बताया था कि आपकी जो टोटल सीट्स है ये कॉलेज का नाम है आपका, और ये प्राइवेट कॉलेज आपकी 30 सीट्स है इस कॉलेज में। अब इसमें जो स्टेट कोटा के तहत हिमाचल प्रदेश की जो सीट्स है 50% उनके लिए रहेंगे, हर एक प्राइवेट कॉलेज में रहेगी। तो एंट्रेंस एग्जामिनेशन के माध्यम से 30 सीटें हैं, इनमें से 50% जो आपका कोटा हुआ 15 सीट हुई, ये 15 सीट हिमाचल प्रदेश के लिए रिजर्व रहेगी। बाकी की जो 15% सीट, 15 सीट्स है, 50% सीट है, वो मैनेजमेंट कोटा के तहत फील की जाएगी। अब इस मैनेजमेंट कोटा में इंडिया में किसी भी स्टेट से हो, हिमाचल प्रदेश को छोड़ के अदर स्टेट के कैंडिडेट है वो इन 15 सीट में अपना एडमिशन ले सकते हैं, और इन्हीं 15 सीट्स में हिमाचल प्रदेश के स्टूडेंट्स वो भी अपना एडमिशन ले सकते हैं। I hope ये चीज़ आपके क्लियर हो गई होगी, क्योंकि इसका डाउट सभी स्टूडेंट्स को रहता है कि सर ये मैनेजमेंट कोटा क्या है, स्टेट कोटा क्या है, 50% सीटों में कौन कौन एडमिशन ले सकता है। तो I hope ये चीज़ आपके क्लियर हो गई होगी। अब यहाँ पे अगर प्राइवेट कॉलेज की बात करें तो प्राइवेट कॉलेज आपके 42 के लगभग आपके यहाँ पे देखने को मिलेंगे। जैसे कि इस प्रोस्पेक्ट आप, आपको सारी डिटेल में बताया गया है। यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे 46, 46 आपके टोटल कॉलेज है, दो इनमें गवर्नमेंट कॉलेज काट दीजिए तो 44 आपके प्राइवेट कॉलेज यहाँ पे दिए गए हैं। और उन सभी में जैसे प्राइवेट प्राइवेट कॉलेज है 30 सीट है टोटल, किसी कॉलेज में 15 सीट हिमाचल प्रदेश वालों को मिलेगी। इन हिमाचल प्रदेश वाले जो सीट्स है इनमें अदर स्टेट वाले एडमिशन नहीं ले सकते, केवल जो मैनेजमेंट कोटा की सीट्स है इनमें ही अदर स्टेट के कैंडिडेट हैं वो ले सकते हैं, हिमाचल प्रदेश को छोड़ के। हिमाचल प्रदेश का जिनके पास रेजिडेंट नहीं है तो वो फिर इन 50% सीट्स में काउंट किए जाएंगे। आपको अपना रेजिडेंट है हिमाचल प्रदेश का वो आपको देना होगा।
अब एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया का, जैसा कि मैंने पहले बताया कि एक तो हिमाचल प्रदेश के कैंडिडेट हैं वो 50% स्टेट कोटा की सीट्स और गवर्नमेंट सीट्स के लिए एलिजिबल हैं, बाकी अदर स्टेट के कैंडिडेट वो मैनेजमेंट कोटा की, ओनली फीमेल कैंडिडेट इसके लिए एलिजिबल होंगे। और अगर आपको रिजर्वेशन लेना है तो हिमाचल का बोनाफाइड आपको अपना डॉक्यूमेंट है वो प्रोड्यूस करना होगा। तो ये आपकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। 50% मैनेजमेंट कोटा की सीट्स ये मैंने आपको अच्छे से समझा दिया। एज क्राइटेरिया 17 से 35 साल है मिनिमम आपका, तो 31 दिसंबर से आपका काउंट किया जाएगा। और बाकी जो रिजर्वेशन है वो एस सी एस टी को 5 साल का दिया जाता है, वो रिजर्वेशन आपके स्टेट के अकॉर्डिंग आपको इसमें देखने को मिलेगा। अब नेक्स्ट है ten plus two pass out होना चाहिए, PHYSICS CHEMISTRY और BIOLOGY आपका होना चाहिए, PHYSICS CHEMISTRY BIOLOGY और इंग्लिश एक कोर सब्जेक्ट होना चाहिए। 45% आपका मिनिमम होना चाहिए इसमें। और जो रिजर्व कैटेगरी है उनके लिए आपका 40% आपका यहाँ पे दिया गया, जो S C S T O B C candidate है उनके लिए ये आपका मिनिमम इसमें क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया रखा गया और मेडिकली फिट होना जरूरी है कैंडिडेट का। अब नेक्स्ट बात करते हैं कि जो आपका एग्जाम है वो कहाँ कहाँ पे लगेगा, कौन कौन से सिटी में लगेगा। तो बिलासपुर, पालमपुर, शाहपुर कांगड़ा, हमीरपुर, ऊना, मंडी, शिमला, रामपुर में आपका लगेगा यहाँ पे। नेक्स्ट अगर हम बात करें यहाँ पे जो टोटल आपके एग्जामिनेशन सेंटर दिए गए वो 13 एग्जामिनेशन सेंटर दिए गए हैं। तो यहाँ पे ऊना, मंडी, शिमला, सोलन, नाहन, कुल्लू, चंबा और नालगढ़। तो इन 13 एग्जामिनेशन सेंटर पे अदर स्टेट के कैंडिडेट हो तो इन्हीं 13 पे ही आपको एग्जाम देने आना होगा, हिमाचल में ही आपको जाना होगा, जो मैंने आपको अच्छे से चीज़ें समझा रखी है। तो ये आपका एग्जामिनेशन सेंटर यहाँ पे रहने वाले हैं। अब नेक्स्ट बात करते हैं आपके सिलेबस की, एग्जाम पैटर्न की, और आपको क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है। ये पार्ट आप अच्छे से देख लीजिए पूरा, आपके कोई भी डाउट नहीं रहेगा। आपका जो एग्जाम है वो आपका लिया जाएगा 7 जुलाई को। NCERT बेस्ड आपका सिलेबस पूछा जाएगा, टेन प्लस टू बेस्ड आपका सिलेबस आने वाला है। टोटल क्वेश्चन कितना आएगा, 100 क्वेश्चन आएंगे, MCQ based multiple choice question, objective type आपके क्वेश्चन आएंगे। 2 घंटे का आपको टाइम दिया जाएगा और नेगेटिव मार्किंग आपकी नहीं रहने वाली है। तो आपको सारे का सारे क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं और पेपर है वो इंग्लिश लैंग्वेज में रहेगा। ये आपके डाउट रहता है कि सर पेपर हिंदी में भी आएगा या नहीं, तो केवल इंग्लिश लैंग्वेज में आएगा। यहाँ पे क्लियरली मेंशन कर रखा है the question paper will be in English language only, इसके अलावा और दूसरी लैंग्वेज में नहीं आएगा। नेगेटिव मार्किंग आपकी नहीं देखने को मिलेगी। 2 घंटे का टाइम दिया जाएगा और 100 क्वेश्चन, 100 क्वेश्चन आपके यहाँ पे पूछे जाएंगे। अब ये 100 क्वेश्चन कौन कौन से सब्जेक्ट से आएंगे, तो ये इंपॉर्टेंट है, आप देख लीजिए। PHYSICS, CHEMISTRY और BIOLOGY से, इनसे आपके 20-20 क्वेश्चन हर एक पार्ट से इक्वल क्वेश्चन पूछे जाएंगे।
20 क्वेश्चन BIOLOGY से, 20 ही CHEMISTRY से, 20 ही आपके PHYSICS के। तो हर एक क्वेश्चन एक मार्क्स का रहेगा, तो टोटल आपके हो गए 60 मार्क्स के तीनों सब्जेक्ट के। ये तो आपके NCERT बेस्ड पूछे जाएंगे 11वीं और 12वीं की, PHYSICS, CHEMISTRY और BIOLOGY। नेक्स्ट है ENGLISH GRAMMAR, तो Basic ENGLISH GRAMMAR आने वाली है आपकी, 20 क्वेश्चन इससे आएंगे, 20 मार्क्स के आएंगे। NURSING APTITUDE 20 question 20 marks के, इस तरीके से 100 क्वेश्चन हो गए 100 मार्क्स के। अब इसमें आपको यह समझना है कि कम समय बचा है, प्रिपरेशन किस तरीके से करें। तो थ्योरी आपकी अगर क्लियर है, कंसेप्ट आपके क्लियर है, तो आप OBJECTIVE बेस पे अपना SYLLABUS कवर करने की कोशिश कीजिए। मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में eBOOK प्रोवाइड करवा रखी है, अगर उसको आपने अच्छे से फॉलो कर लिया तो एक भी क्वेश्चन PHYSICS, CHEMISTRY और BIOLOGY का उससे बाहर नहीं आएगा। इंग्लिश आपको Basic ENGLISH GRAMMAR रीड करनी है, एडवांस लेवल की नहीं। स्टूडेंट क्या करेंगे, यूट्यूब पे जाएंगे, एडवांस लेवल की या कॉम्पिटिटिव लेवल की ENGLISH GRAMMAR रीड करना स्टार्ट कर देंगे, उस तरीके के क्वेश्चन ही नहीं आते हैं। आपको Basic ENGLISH GRAMMAR रीड करनी है, और जिसकी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में eBOOK का लिंक प्रोवाइड करवा रखा है। और NURSING APTITUDE, इसका SYLLABUS ऑलमोस्ट मैं मान के चलता हूं कि लगभग स्टूडेंट्स को इसका SYLLABUS ही नहीं पता होता, जो आता हाथ में वो पढ़ लेते हैं। 20 से 22 दिन का समय बचा है, अच्छे से अपनी स्ट्रेटजी बनाइए और आपको जो मैं eBOOK बता रहा हूं उनको ही आप फॉलो कीजिए, एक भी क्वेश्चन उनसे बाहर नहीं आएगा। तो अगर आपने OBJECTIVE book, Basic ENGLISH GRAMMAR और NURSING APTITUDE, इन तीनों eBOOK को अगर आप अच्छे से फॉलो कर लिया, 100 में से 100 आपका एक भी क्वेश्चन इनसे बाहर आपको देखने को नहीं मिलेगा। अब इन eBOOK को कैसे अवेल कर सकते हैं, तो मैंने जो वीडियो बना रखा उसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप जैसे ही जाएंगे तो यहाँ पे आपको ई बुक्स के लिंक प्रोवाइड करवा रखे हैं। जैसे कि ये 11th 12th NCERT बेस्ड आपका PHYSICS, CHEMISTRY और BIOLOGY का OBJECTIVE बुक है, ये लिंक इसका दे रखा है, इसमें इससे बाहर एक भी क्वेश्चन नहीं आएगा। तीनों सब्जेक्ट आपके इसमें दोनों क्लासेस के एक ही eBOOK में आप OBJECTIVE बेस पे अपना SYLLABUS है वो कवर कीजिए 20 से 22 दिन में। हर एक क्वेश्चन का डिटेल आंसर और सॉल्यूशन दिया गया है, तो इस बेसिस पे आप PHYSICS, CHEMISTRY और BIOLOGY का अपना Complete Syllabus कर सकते हैं। ये 3 इन 1 eBOOK है, एक ही बुक में आप तीनों सब्जेक्ट अपने कवर कर सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया। ये थ्योरी बेस्ड बुक है, मैं इसको अभी रिकमेंड नहीं करूंगा क्योंकि समय आपके पास में इतना नहीं बचा, 20 से 22 दिन का ही समय बचा है। तो ये थ्योरी बेस्ड बुक है, इसे आप अवेल मत कीजिए अभी, मैं इसको रिकमेंड नहीं करूंगा। आपको केवल OBJECTIVE बुक ये देख लीजिए, यहाँ पे लिखा हुआ है OBJECTIVE, तो यही आपको अवेल करनी है। नेक्स्ट आपके लिए ये Basic ENGLISH GRAMMAR, Basic ENGLISH GRAMMAR ही रीड करनी है। इसमें जो SYLLABUS दिया गया उसको आप फॉलो कर लीजिए, 20 में से 20 आपके क्वेश्चन सारे के सारे सही हो जाएंगे, इससे बाहर एक भी क्वेश्चन नहीं आएगा। एडवांस लेवल या कॉम्पिटिटिव लेवल की आपको रीड करने की आवश्यकता नहीं है। यह है NURSING APTITUDE की बुक, इसमें आपका Complete Syllabus प्लस आपके इंपॉर्टेंट MCQ multiple choice question आपके इसमें दिए गए हैं। इन तीनों को अगर आपने अच्छे से फॉलो कर लिया, फर्स्ट आपकी OBJECTIVE बुक, सेकंड आपकी ENGLISH GRAMMAR और थर्ड आपकी NURSING APTITUDE, इन तीनों को अगर आपने अच्छे से फॉलो कर लिया तो आप 100 में से 100 क्वेश्चन आप इनमें से आपको देखने को मिलेंगे, एक भी क्वेश्चन इनसे बाहर नहीं आएगा और आप अपने लिए गवर्नमेंट सीट है वो कंफर्म कर लेंगे। पूरी कंसिस्टेंसी के साथ में आज से ही अपनी स्टडी स्टार्ट कर दीजिए, इधर उधर की चीज़ों में ध्यान मत दीजिए क्योंकि इनसे बाहर एक भी क्वेश्चन नहीं आएगा। और इस थ्योरी बेस्ड बुक को आप अभी स्किप कर दीजिए क्योंकि इतना समय नहीं बचा, केवल OBJECTIVE बुक, NURSING APTITUDE की बुक और ENGLISH GRAMMAR, इन तीनों को ही आपको अच्छे से फॉलो करना है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दे रखा है। अब इनको अवेल किस तरीके से कर सकते हैं, प्रोसेस सभी की सेम है, मैं OBJECTIVE बुक का बता देता हूँ। तो आप जैसे ही इस लिंक पर क्लिक करेंगे, लिंक पे क्लिक करते ही आपको इस तरीके से इंटरफेस देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं ये हिमाचल प्रदेश के bsc nursing के लिए एंट्रेंस एग्जामिनेशन के लिए 3 इन 1 OBJECTIVE बुक है, जिसमें आपके तीनों सब्जेक्ट है, PHYSICS, CHEMISTRY और BIOLOGY, और दोनों क्लासेज की अलग अलग बुक रीड करने की आवश्यकता नहीं है। इंग्लिश लैंग्वेज में है तो इससे बाहर आपका एक भी क्वेश्चन आपको देखने को नहीं मिलेगा। अब चाहे आप NURSING APTITUDE की बुक अवेल करें या ENGLISH GRAMMAR की, प्रोसेस सभी की सेम है। बाय नाउ पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही बाय नाउ पे आप क्लिक करेंगे तो इस तरीके से इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। इसमें हमने डिटेल फिल करनी है, फर्स्ट नेम, लास्ट नेम, अपनी active email ID, contact detail, फिर रिव्यू एंड पे पे आपको क्लिक कर देना है। तो आप जैसे ही रिव्यू एंड पे पे क्लिक करेंगे इस तरीके से इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं 3 इन 1 eBOOK आपकी ग्यारहवीं बारहवीं क्लास कंप्लीट सिलेबस इसमें है OBJECTIVE बेस पे, क्योंकि क्वेश्चन प्रैक्टिस भी आपकी साथ के साथ होती रहेगी और हर एक क्वेश्चन इसमें जो भी सारे क्वेश्चन दिए गए हैं वो इन्हीं में से ही पूछे जाएंगे, इससे बाहर एक भी क्वेश्चन आपका नहीं आने वाला। मेक पेमेंट पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही मेक पेमेंट पे आप क्लिक करेंगे तो आपको इंडिया में जो जितने भी पेमेंट ऑप्शन अवेलेबल है, चाहे फोन पे हो, गूगल पे, पेटीएम, सारे पेमेंट ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। जैसे कि यहाँ पे यूपीआई मेथड दे रखा है, कोई सा भी पेमेंट ऑप्शन आप चूज कर सकते हैं। यहाँ पे आपको credit card, debit card, net banking सारे ऑप्शन अवेलेबल है। जैसे ही आप अपना पेमेंट कंफर्म करेंगे आपको आपकी बुक डाउनलोड करने का ऑप्शन प्राप्त हो जाएगा। वहां से आप अपनी बुक को डाउनलोड कर सकते हैं। अगर वहां से नहीं कर पाते तो जो ईमेल आईडी आपने फिल की थी उस ईमेल पे भी आपको एक मेल सेंड किया जाता है, उस मेल में भी आपको आपकी बुक डाउनलोड करने का ऑप्शन प्राप्त होता है, वहां से भी आप अपनी बुक को डाउनलोड कर सकते हैं। कोई भी डाउट हो, कोई भी इश्यू मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। इंस्टाग्राम फॉलो करके वहां से भी जानकारी ले सकते हैं। इंस्टाग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है और टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लीजिए और इन तीनों eBOOK को आज से ही आप फॉलो करना स्टार्ट कर दीजिए। समय बिल्कुल कम बचा है कि आप अपनी अच्छे से प्रिपरेशन कर सकें। पूरी कंसिस्टेंसी के साथ में आपको 22 दिन लगातार अच्छे से स्टडी करनी है। बस इन 22 दिन में ही आप अपनी गवर्नमेंट सीट है वो आप हासिल कर लेंगे और ये 22 दिन ही आपका आगे का कैरियर डिसाइड करेंगे। फिलहाल के लिए इतना ही था, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।